माँ मरियम के इस महीने के आज 9वां दिन, आज का मनन चिंतन का विषय है माँ मरियम की एलिजाबेथ से भेंट। आज के दिन के मनन चिंतन में सबसे महत्वपूर्ण वाक्य है, मेरी आत्मा प्रभु का गुणगान करती है। संत लूकास रचित सुसमाचार अध्याय 1 पद संख्या 46। माँ मरियम ने स्वर्गदूत का शुभ संदेश स्वीकार किया। इस पर देवदूत ने अपनी बात का प्रमाण भी उपस्थित किया, जिससे संदेश का सत्य और भी सुदृढ़ हो जाए। उन्होंने कहा, देखिए, बुढ़ापे में आपकी कुटुंबिनी एलिजाबेथ के भी पुत्र होने वाला है। अब उसका जो बांझ कहलाती थी छठा महीना हो रहा है, क्योंकि ईश्वर के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। मां मरियम के कोमल हृदय में आनंद की लहरें हिलोरें ले रही थीं। जो कन्या जिससे कोई जानता और पूछता तक नहीं था, वही अब विश्व के उस मुक्तिदाता की मां बनेगी जिसके आगमन की प्रतीक्षा लोग इतने सालों से कर रहे थे। देवदूत का संदेश सुन लेने के बाद मरियम के मन में अपनी कुटुंबिनी एलिजाबेथ से मिलने की इच्छा का उठना स्वाभाविक था। मरियम ने तत्काल जाने की तैयार कर ली। वातावरण शांत और सुखद प्रतीत हो रहा था। ऐसे सुहावने वातावरण में मरियम ने एलिजाबेथ के घर की ओर प्रस्थान किया। जब एलिजाबेथ ने मरियम को अपने घर आते देखा तो वह उसकी अगवानी करने उठ खड़ी हुई। आश्चर्य भरे अपरिचित आनंद के साथ उसने मरियम का स्वागत किया। तत्पश्चात एलिजाबेथ के मुख से एक आश्चर्यजनक बात निकली। रास्ते भर मरियम इस सोच से दबी जा रही थी कि एलिजाबेथ से दिव्य बालक की मां बनने की विलक्षण बात भला कैसे कहूंगी, पर वहां पहुंचने पर उसे इस विषय में जीभ हिलाने की भी आवश्यकता नहीं पड़ी। ईश्वर की प्रेरणा से एलिजाबेथ सभी बातें जान गई थी। एलिजाबेथ ने इसलिए कहा, आप नारियों में धन्य हैं और धन्य है आपके गर्भ का फल। संत लूकास अध्याय 1 पद संख्या 42।
अपने यहां मां मरियम की उपस्थिति को गौरवपूर्ण समझकर एलिजाबेथ ने नम्रतापूर्वक निवेदन किया, मुझे यह सौभाग्य कैसे प्राप्त हुआ कि मेरे प्रभु की माता मेरे पास आई, मेरे यहां आई। लूकास अध्याय 1 पद संख्या 42। मरियम क्या कहती? उसे मालूम था कि ईश्वर ने मुझे सर्वश्रेष्ठ कार्य के लिए चुन लिया है। उसे यह भी ज्ञात था कि वह प्रभु की माता, ईश्वर की माता बनने वाली है। और यह जानकर कि एलिजाबेथ को सभी रहस्य ज्ञात हो चुका है, मरियम ने उल्लसित होकर कहा, मेरी आत्मा प्रभु का गुणगान करती है, मेरा मन अपने मुक्तिदाता ईश्वर में आनंद मनाता है, क्योंकि उसने अपनी दीन दासी पर कृपा दृष्टि की है। अब से सब पीढ़ियां मुझे धन्य कहेंगी, क्योंकि सर्वशक्तिमान ने मेरे लिए महान कार्य किए हैं। पवित्र है उसका नाम। संत लूकास अध्याय 1 पद संख्या 46 से 49 तक। मरियम की दिव्य प्रेममयी बातें सुन लेने के बाद एलिजाबेथ ने भी अपनी आप बीती भी सुनाई। योहन के भावी जीवन का वृत्तांत कह सुनाया। दोनों अपनी परस्पर बातचीत से आनंदित हुई। उनके सामने ईश्वर की कृपा दृष्टि उपस्थित थी। मरियम 3 महीनों तक वहां आनंद पूर्वक रही। वे दिन महिमागान में बीते। 3 महीने एलिजाबेथ के साथ रहने के बाद मां मरियम अपने घर लौट गई। यहां यह कहा जा सकता है कि mata mariyam के गर्भ में पल रहा ईसा मसीही मां मरियम को प्रेरणा देता है कि वह एलिजाबेथ से जाकर भेंट करे और उस नाजुक परिस्थिति में उससे यथोचित सहायता प्रदान करे। हम भी उसी ईसा मसीह को पवित्र कम्युनियन में ग्रहण करते हैं। वह हमें आध्यात्मिक एवं लौकिक कार्य संपन्न करने हेतु प्रेरणा के साथ साथ आवश्यक सहायता भी प्रदान करता है। इसलिए अपने संबंधियों तथा पड़ोसियों से मेल मिलाप करते रहें, सबके प्रति सहानुभूति रखें तथा उनके हित के लिए कार्य करते रहें। प्रभु यीशु प्रेमी ईश्वर है और वह प्रेम का मर्म समझाते हुए कहता है कि तुम परस्पर प्रेम करो जैसे मैंने तुम्हें प्रेम किया है।
यदि तुम परस्पर प्रेम करोगे तो सब लोगों को ज्ञात होगा कि तुम मेरे अनुयायी हो, मेरे शिष्य हो। अपनी दैनिक प्रार्थना के समय हम माँ मरियम का स्मरण करते हैं तथा उसे सम्मान देते हैं। यह अति उत्तम परंपरा है। प्रतिदिन अपने परिवार के साथ प्रार्थना करें, अपनी स्वर्गीय मां से प्रेम करें तथा उसके निष्ठावान पुत्र पुत्रियां बने रहें। वह हम पर कृपाओं की वर्षा करेगी तथा दैनिक आवश्यकताओं की भी पूर्ति करेगी। आइए इन महान रहस्यों से प्रेरित एक संत के जीवन की घटना को हम जानेंगे। संत जोसेफ कोत्तालंगों का जन्म 19वीं शताब्दी में हुआ। वह इटली के ट्यूरिन नामक शहर का निवासी था। वह mata mariyam का परम भक्त था। वह अपने कक्ष में, अपने कमरे में मां मरियम की तस्वीर के समक्ष प्रतिदिन पवित्र रोजरी विनती करता था। वह पड़ोसियों को भी इस प्रार्थना में भाग लेने हेतु अनुरोध करता था। अन्य लोगों के साथ मां मरियम के सम्मान में गीत गाना तथा उसके नाम का प्रचार करना उससे अति प्रिय था। वो इतना ही करता था। उसकी तीव्र अभिलाषा थी कि वह दीनहीन एवं असहाय लोगों के हित में चिकित्सालयों और अनाथ आश्रमों की स्थापना कर सके, लेकिन खर्चा तो बहुत ज्यादा लगता। लेकिन इन शुभ कार्यों के लिए उसने mata mariyam की सहायता हेतु प्रार्थना की। mata mariyam ने अपने भक्त की प्रार्थना सुनी और उससे पूर्ण सहायता प्रदान की। दानदाताओं की सहायता से कई स्थानों पर चिकित्सालयों और अनाथ आश्रमों का निर्माण हो गया। इन शुभ कार्यों को देख लोग आश्चर्यचकित हो गए। अब हजारों व्यक्ति इन संस्थानों से लाभ उठा रहे हैं। इसी प्रकार मां मरियम अपने भक्तों तथा जरूरतमंदों की सहायता करती हैं। यदि हम मां मरियम के प्रेम में स्थिर बने रहेंगे तो वह हमें भी आवश्यक सहायता प्रदान कर अपने आंचल में सुरक्षित रखेगी। हम भी प्रयास करें। हमारे जीवन में अभ्यास के लिए आज के इस मनन चिंतन से प्रेरित मां मरियम के प्रेम के प्रति भले कार्य करते रहे। हम कुछ भी करें, मां मरियम को याद करके उनके प्रेम के लिए हम करते रहे। आइए हम प्रार्थना करें।
हे ममतामयी माता, भले कार्यों के आदर्श हमें कृपा दिला कि हम आध्यात्मिक एवं लौकिक भले कार्य करने हेतु सदैव तत्पर रहें तथा पड़ोसियों, गरीबों, दीनहीन एवं असहाय लोगों के प्रति प्रेम भावना रखते हुए उनकी सहायता कर सकें। हम ये प्रार्थना करते हैं अपने प्रभु क्रिस्त के द्वारा, आमीन। आइए हम पवित्र रोजरी विनती के लिए अपने आप को तैयार करें।
आशीष देना ओ माँ मरिया, आशीष देना ओ माँ मरिया, आशीष देना ओ माँ मरिया, आशीष देना ओ माँ मरिया। तेरे हवाले सारी राहें, आशीष देना ओ माँ मरिया, आशीष देना ओ माँ मरिया, आशीष देना ओ माँ मरिया।
पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन।
हे प्रभु, हम अपने को और हमारे सभी प्रियजनों को, विशेषकर जिनके लिए इन भेदों को चढ़ा रहे हैं, तेरे पवित्र हृदय में समर्पित करते हैं। mata mariyam और असंख्य दूतों और संतों के साथ मिलकर तेरे प्रेम में इन भेदों पर मनन चिंतन और प्रार्थना करने की कृपा हमें प्रदान कर।
हे हमारे पिता
जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में वैसे पृथ्वी पर भी पूरी हो। हमारा प्रतिदिन का आहार आज हमें दे, और हमारे अपराध हमें क्षमा कर, जैसे हम भी अपने अपराधियों को क्षमा करते हैं, और हमें परीक्षा में न डाल, परंतु बुराई से बचा। आमीन।
पिता ईश्वर की प्रिय पुत्री mata mariyam, विश्वास का गुण हमारे अंदर फलवत होने के लिए यीशु से प्रार्थना कर।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
पुत्र यीशु क्रिस्त की प्रिय माँ, भरोसा का गुण हमारे अंदर प्रबल होने के लिए यीशु से प्रार्थना कर।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
पवित्र आत्मा ईश्वर की प्रियतम कुंवारी मरियम, पवित्र आत्मा के द्वारा ईश प्रेम हमारे हृदय में उमड़ने के लिए यीशु से प्रार्थना कर।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रेरितों का धर्मसार। मैं स्वर्ग और पृथ्वी के सृष्टिकर्ता सर्वशक्तिमान पिता ईश्वर और उसके इकलौते पुत्र अपने प्रभु यीशु क्रिस्त में विश्वास करती हूँ, जो पवित्र आत्मा के द्वारा गर्भ में आया, कुंवारी मरियम से जन्मा, पोंतियुस पिलातुस के समय दुख भोगा, क्रूस पर चढ़ाया गया, मर गया और दफनाया गया। वह अधोलोक में उतरा और तीसरे दिन मृतकों में से फिर जी उठा। वह स्वर्ग में आरोहित हुआ और सर्वशक्तिमान पिता ईश्वर के दाहिने विराजमान है। वहाँ से वह जीवितों और मृतकों का न्याय करने आएगा। मैं पवित्र आत्मा, पवित्र काथलिक कलीसिया, धर्मियों की सहभागिता, पापों की क्षमा, देह के पुनरुत्थान और अनंत जीवन में विश्वास करती हूँ। आमीन।
हे हमारे पिता जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में वैसे पृथ्वी पर भी पूरी हो।
हमारा प्रतिदिन का आहार आज हमें दे, और हमारे अपराध हमें क्षमा कर, जैसे हम भी अपने अपराधियों को क्षमा करते हैं, और हमें परीक्षा में न डाल, परंतु बुराई से बचा। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा की महिमा होवे,
जैसे वह आदि में थी, अब है और अनंत काल तक सदा रहेगी। आमीन।
दुःख के भेद। पहला भेद, गेत्सेमनी बारी में यीशु की प्राण पीड़ा। अंतिम भोजन के बाद यीशु अपने शिष्यों के साथ गेत्सेमनी बारी पहुंचे। वहां यीशु उदास तथा व्याकुल होने लगे और उनसे बोले, मेरी आत्मा इतनी उदास है कि मैं मरने मरने को हूं। तुम लोग मेरे साथ जागते रहो और प्रार्थना करते रहो। यीशु कुछ आगे बढ़कर मुंह के बल गिर पड़े और प्रार्थना की, मेरे पिता, यदि हो सके तो यह प्याला मुझसे टल जाए, फिर भी मेरी नहीं बल्कि तेरी ही इच्छा पूरी हो। प्राण पीड़ा के कारण उनका पसीना रक्त की बूंदों की तरह धरती पर टपकता रहा। एक स्वर्गदूत ने आकर उनको ढाढ़स बंधाया।
प्रार्थना। हे प्राण प्यारे यीशु, तेरा कोई पाप नहीं था, फिर भी पिता ने हमारे कल्याण के लिए तुझे पाप का भागी बनाया। हमारे कठोर पापों के कारण ही तुझे असहनीय पीड़ा सहना पड़ा। इसके पुण्य फलों के द्वारा हम सबों को हमारे पापों को पहचानने की और पश्चाताप की कृपा प्रदान कर। सब कठोर पापियों के मन परिवर्तन के लिए इस भेद को अर्पित करते हैं।
हे पिता हमारे जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जावे, तेरा राज्य आवे, तेरी इच्छा जैसी स्वर्ग में है वैसे पृथ्वी पर भी पूरी हो।
हमारा प्रतिदिन का आहार आज हमें दे, और हमारे अपराध हमें क्षमा कर, जैसे हम भी अपने अपराधियों को क्षमा करते हैं, और हमें परीक्षा में न डाल, परंतु बुराई से बचा। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा की महिमा होवे,
जैसे वह आदि में थी, अब है और अनंत काल तक सदा रहेगी। आमीन।
हे मेरे यीशु, मेरे पापों को क्षमा कीजिए, नरक की अग्नि से हमें बचाइए, सारी आत्माओं को, विशेषकर जिन्हें तेरी कृपा की अत्यंत आवश्यकता है, उन्हें स्वर्ग में ले जाइए। दूसरा भेद, यीशु कोड़ों से मारे जाते हैं।
यीशु को गेत्सेमनी बारी में विश्वासघाती यूदस ने चुंबन देकर गिरफ्तार करवाया। उन्होंने यीशु को अन्नस, प्रधान याजक कैफस, यहूदी महासभा, राज्यपाल पिलातुस, राजा हेरोद आदि के पास ले जाकर उनका उपहास किया और ईश निंदा और राज्यद्रोह का झूठा अभियोग लगाकर क्रूस दंड की मांग की। लेकिन पिलातुस ने उनमें प्राण दंड के योग्य कोई दोष नहीं पाया, इसलिए कोड़े लगवाने का आदेश दिया।
प्रार्थना। हे प्यारे यीशु, हम यह स्वीकार करते हैं कि हमारे पापों के कारण तुझे छेदित किया गया और हमारे कुकर्मों के कारण तू कुचल दिया गया है। तेरे उन घावों द्वारा हम भले चंगे हो गए हैं। हे प्रभु, हम सभी रोगियों को तेरे पवित्र घावों में अर्पित करते हुए उनकी चंगाई के लिए इस भेद को चढ़ाते हैं।
हे हमारे पिता जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में वैसे पृथ्वी पर भी पूरी हो।
हमारा प्रतिदिन का आहार आज हमें दे और हमारे अपराध हमें क्षमा कर, जैसे हम भी अपने अपराधियों को क्षमा करते हैं, और हमें परीक्षा में न डाल, परंतु बुराई से बचा। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा की महिमा होवे,
जैसे वह आदि में थी, अब है और अनंत काल तक सदा रहेगी। आमीन।
हे मेरे यीशु, मेरे पापों को क्षमा कीजिए, नरक की अग्नि से हमें बचाइए, सारी आत्माओं को विशेषकर जिन्हें तेरी कृपा की अत्यंत आवश्यकता है उन्हें स्वर्ग में ले जाइए। तीसरा भेद, यीशु को कांटों का मुकुट पहनाया जाता है। प्रभु यीशु को कोड़े लगवाने के बाद राज्यपाल ने सैनिक उनके भवन के अंदर ले गए। उनके लहूलुहान कपड़े उतारकर लाल चोगा पहनाया, सिर पर कांटों का मुकुट पहनाया और दाहिने हाथ में सरकंडा थमा दिया। वे उन पर थूकते और सरकंडा छीनकर उनके सिर पर मारते थे। इस प्रकार वहां सारी पलटन एकत्र होकर प्रभु का उपहास करने लगा।
प्रार्थना। हे राजाओं के राजा और प्रभुओं के प्रभु यीशु ख्रीस्त, तुम मौन रहकर इस अत्याचार एवं अपमान निंदा को धैर्य से सहता गया। वध के लिए ले जाए जाने वाले मेमने की तरह और ऊन कतरने वाले के सामने चुप रहने वाली भेड़ की तरह तूने अपना मुंह नहीं खोला। हमें भी विनम्रता, सहन शक्ति, क्षमा शक्ति आदि गुणों को प्रदान कीजिए। सभी अत्याचार सहन करने वाले दुखित, पीड़ित, दीनहीन लोगों को, दलित वर्गों, दरिद्र आदि को तेरे अपमान, दुख, पीड़ा से कृपा मिलने के लिए प्रार्थना करते हैं।
हे हमारे पिता जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में वैसे पृथ्वी पर भी पूरी हो।
हमारा प्रतिदिन का आहार आज हमें दे और हमारे अपराध हमें क्षमा कर, जैसे हम भी अपने अपराधियों को क्षमा करते हैं, और हमें परीक्षा में न डाल, परंतु बुराई से बचा। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा की महिमा होवे,
जैसे वह आदि में थी, अब है और अनंत काल तक सदा रहेगी। आमीन।
हे मेरे यीशु, मेरे पापों को क्षमा कीजिए, नरक की अग्नि से हमें बचाइए, सारी आत्माओं को विशेषकर जिन्हें तेरी कृपा की अत्यंत आवश्यकता है, उन्हें स्वर्ग में ले जाइए। चौथा भेद, यीशु क्रूस ढोते हैं। सैनिकों ने यीशु को क्रूस पर चढ़ाने के लिए नगर के बाहर ले गए। उन्होंने कुरेन निवासी सिमोन को यीशु का क्रूस ढोने को बाध्य किया। लोगों की भारी भीड़ उनके पीछे पीछे चल रही थी। नारियां अपनी छाती पीटते हुए उनके लिए विलाप कर रही थी। यीशु ने उनसे कहा, यरूशलेम की बेटियां, मेरे लिए मत रो, अपने लिए और अपने बच्चों के लिए रो। यदि हरी लकड़ी का हाल यह है तो सूखी का क्या होगा। यीशु अपना क्रूस ढोते हुए गोलगोथा अर्थात खोपड़ी की जगह नामक स्थान पहुंचे। वहां वे यीशु का कपड़ा उतारे और दो कुकर्मियों के बीच क्रूस पर चढ़ाए। वे यीशु का अपमान और उपहास करने लगे। सैनिकों ने कपड़ों के चार भाग किया, और कुर्ते के लिए चिट्ठी डाली। डाकू भी उनका उपहास करते थे। पिलातुस ने एक दोष पत्र भी लिखवाकर क्रूस पर लगवा दिया।
प्रार्थना। हे निष्पापी प्यारे यीशु, हमारे पापों के भार को तूने क्रूस के रूप में उठाया, कष्ट पीड़ा सहते हुए उसके लिए प्रायश्चित किया और हमें पापों के दंड से बचाया। हमें यह कृपा प्रदान कर कि हम तेरे वचनानुसार प्रतिदिन का क्रूस पवित्र एवं सत्य का जीवन जीकर उठा सके। सभी कठोर पापी, हत्यारे, व्यभिचारी, बलात्कारी, चोर, डाकू, अत्याचारी, आतंकवादी आदि की मन परिवर्तन के लिए हम प्रार्थना करते हैं।
हे हमारे पिता जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में वैसे पृथ्वी पर भी पूरी हो।
हमारा प्रतिदिन का आहार आज हमें दे और हमारे अपराध हमें क्षमा कर, जैसे हम भी अपने अपराधियों को क्षमा करते हैं, और हमें परीक्षा में न डाल, परंतु बुराई से बचा। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा की महिमा होवे,
जैसे वह आदि में थी, अब है और अनंत काल तक सदा रहेगी। आमीन।
हे मेरे यीशु, मेरे पापों को क्षमा कीजिए, नरक की अग्नि से हमें बचाइए, सारी आत्माओं को विशेषकर जिन्हें तेरी कृपा की अत्यंत आवश्यकता है, उन्हें स्वर्ग में ले जाइए। पांचवा भेद, यीशु क्रूस पर अपना प्राण त्यागते हैं। यीशु को क्रूस पर चढ़ाते समय दोपहर से तीसरे पहर तक पूरे प्रदेश में अंधेरा छाया रहा। यीशु ने क्रूस पर से सभी अन्याय उपहास करने वालों के लिए पिता से क्षमा की प्रार्थना की। पश्चातापी डाकू के लिए परलोक का वादा किया और अपनी माता और प्रिय शिष्य योगन को एक दूसरे को सौंपकर mata mariyam के साथ हमारा एक नया रिश्ता जोड़ा। तीसरे पहर यीशु ने पिता, मैं अपनी आत्मा को तेरे हाथों सौंपता हूँ कहकर अपना प्राण त्याग दिए।
उसी समय मंदिर का पर्दा फटकर दो टुकड़े हो गया। पृथ्वी कांप उठी, चट्टान फट गई, कब्र खुल गई और बहुत से मृत संतों के शरीर पुनर्जीवित हो गया। शतपति और सैनिक ये सब देखकर बोल उठे, निश्चय ही ये ईश्वर का पुत्र था। सैनिकों ने यीशु के साथ क्रूस पर चढ़ाए हुए दोनों कुकर्मियों के टांग तोड़ दी, जिससे वे जल्द ही मर जाएं। एक सैनिक ने यीशु की बगल में भाला मारा और उससे तुरंत रक्त और जल बह निकला।
प्रार्थना। क्रूस पर अपना प्राण अर्पित कर मानव जाति की मुक्ति प्रदान करने वाले प्रभु यीशु, हमारी मुक्ति का चिन्ह पवित्र क्रूस को चूमते हुए इस महान प्रेम के लिए हम तुझे धन्यवाद देते हैं। हे प्रभु, तेरे क्रूस मरण की योग्यता से सब धर्मों के लोगों के बीच भ्रातृ प्रेम बढ़े और सब तुझे मुक्तिदाता के रूप में स्वीकार करें, इसके लिए हम प्रार्थना करते हैं।
हे हमारे पिता जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में वैसे पृथ्वी पर भी पूरी हो।
हमारा प्रतिदिन का आहार आज हमें दे और हमारे अपराध हमें क्षमा कर, जैसे हम भी अपने अपराधियों को क्षमा करते हैं, और हमें परीक्षा में न डाल, परंतु बुराई से बचा। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्त्रियों में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु।
हे संत मरिया, ईश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय। आमीन।
पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा की महिमा होवे,
जैसे वह आदि में थी, अब है और अनंत काल तक सदा रहेगी। आमीन।
हे मेरे यीशु, मेरे पापों को क्षमा कीजिए, नरक की अग्नि से हमें बचाइए, सारी आत्माओं को, विशेषकर जिन्हें तेरी कृपा की अत्यंत आवश्यकता है, उन्हें स्वर्ग में ले जाइए।
प्रणाम रानी, प्रणाम रानी, दया की माँ, हमारा जीवन, हमारी मधुरता और आशा, तुझे प्रणाम। हम हेवा की निर्वासित संतान तुझे पुकारते हैं। हम इस दुखपूर्ण संसार में रोते और विलाप करते हुए तेरा नाम लेते हैं। हे हमारी माता, कृपया हम पर दया दृष्टि कर और हमारे इस निर्वासन के बाद अपने गर्भ का पवित्र फल यीशु हमें दिखा। हे दयालु, हे प्रेममयी, हे मधुर कुमारी मरिया, आमीन।
हे ईश्वर की पवित्र माँ, हमारे लिए प्रार्थना कर
कि हम क्रिस्त की प्रतिज्ञाओं के योग्य बन जाएं।
हम प्रार्थना करें। हे पिता, तेरे इकलौते पुत्र ने अपने जीवन, मृत्यु एवं पुनरुत्थान से हमारे लिए अनंत जीवन प्राप्त किया है। हम तुझसे विनती करते हैं कि पवित्र कुंवारी मरियम की अति पवित्र माला के इन भेदों पर मनन करते हुए जो कुछ वे सिखाते हैं हम उनका अनुकरण करें और जिनकी वे प्रतिज्ञा करते हैं उनको प्राप्त करें। उन्हीं हमारे प्रभु क्रिस्त के द्वारा, आमीन। अपने हाथों को जोड़कर अपनी आंखें बंद करके हम कुंवारी मरियम की स्तुति विनती में सहभागी होवें।
दया करो हे प्रभु हम पर,
दया करो हे प्रभु हम पर।
स्वर्गवासी पिता भगवन,
दया करो हे प्रभु हम पर।
मुक्तिदाता क्रिस्त भगवन,
दया करो हे प्रभु हम पर।
हे पावन आत्मा भगवन,
दया करो हे प्रभु हम पर।
एक पवित्र त्रित्व भगवन,
दया करो हे प्रभु हम पर।
विनती करो माँ, विनती करो माँ,
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए। विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
मरियम माँ ईश्वर की माँ,
विनती करो माँ।
सृजनहार प्रभु की माँ,
विनती करो माँ।
तारणहार
की माँ,
विनती करो माँ।
पावन कलीसिया की माँ,
विनती करो माँ।
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
क्रिस्तानों की है तू माँ,
विनती करो माँ।
ईश्वरीय कृपा की माँ,
विनती करो माँ।
दुनिया की तू सुंदर माँ,
विनती करो माँ।
निर्बल की तू बल है माँ,
विनती करो माँ।
पापियों की शरण माँ,
विनती करो माँ।
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
दीनों की ममता मई माँ,
विनती करो माँ।
दुखियों की दिलासा माँ,
विनती करो माँ।
रोगियों की स्वास्थ्य माँ,
विनती करो माँ।
करुणामयी कुंवारी माँ,
विनती करो माँ।
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
प्रशंसा की योग्य माँ,
विनती करो माँ।
निष्कलंक और निर्मल माँ,
विनती करो माँ।
शुद्ध और निर्मल माँ,
विनती करो माँ।
स्तुति योग्य कुंवारी माँ,
विनती करो माँ।
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
शक्तिमान कुंवारी माँ,
विनती करो माँ।
आदर योग्य कुंवारी माँ,
विनती करो माँ।
ईमानदार कुंवारी माँ,
विनती करो माँ।
नियम के हे मंजूषा,
विनती करो माँ।
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
भक्ति के हे उत्तम पात्र,
विनती करो माँ।
प्रज्ञा के सिंहासन माँ,
विनती करो माँ।
आनंद के भंडार माँ,
विनती करो माँ।
न्याय दिलाई प्रेमी माँ,
विनती करो माँ।
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
स्वर्ग का तू द्वार माँ,
विनती करो माँ।
सुनहरे रंगों की माँ,
विनती करो माँ।
प्रभात के मंगल तारे,
विनती करो माँ।
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
देवदूतों की रानी,
विनती करो माँ,
धर्म पुरखों की रानी,
विनती करो माँ,
प्रेरितों की रानी,
विनती करो माँ,
लहू गवाहों की रानी,
विनती करो माँ,
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
धर्म गवाहों की रानी,
विनती करो माँ,
कुंवारियों की रानी तू,
विनती करो माँ,
सब संतों की रानी तू,
विनती करो माँ,
स्वर्गग्रहित महारानी,
विनती करो माँ,
पावन माला की रानी,
विनती करो माँ,
जग में शांति की रानी,
विनती करो माँ,
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
विनती करो हे मरियम माता भक्तों के लिए।
हे ईश्वर के मेमने, तू संसार के पाप हर लेता है।
क्षमा करो हे प्रभु हम पर।
हे ईश्वर के मेमने, तू संसार के पाप हर लेता है।
प्रभु हमारी विनती सुन।
हे ईश्वर के मेमने, तू संसार के पाप हर लेता है,
दया करो हे प्रभु हम पर।
हम प्रार्थना करें। हे प्रभु ईश्वर, कृपा करके अपने इन सेवकों को सदा तन मन से स्वस्थ रहने का आनंद प्रदान कर और नित्य कुंवारी मरियम की प्रार्थना द्वारा हमको इस लोक के दुख से मुक्त होकर आनंद सुख भोगने दे। ख्रिस्त हमारे प्रभु के द्वारा, आमीन।
याद कर विनती। याद कर हे परम दयालु कुंवारी मरियम कि यह कभी सुनने में नहीं आया कि कोई तेरी मदद मांगने और तेरी विनतियों की सहायता खोजने तेरे पास आया और तुझसे असहाय छोड़ा गया हो। हे कुंवारियों की कुंवारी, हे मेरी माँ, इसी आसरे से मैं तेरे पास दौड़ आता हूँ और कराहते हुए पापी के रूप में तेरे सामने खड़ा हूँ। हे ख्रिस्त की माँ, मेरी विनती को अस्वीकार मत कर, पर दया से उसको सुन और पूरा कर। आमीन।
विशेष आशीष के लिए सिर झुकाए। प्रभु आप लोगों के साथ हो
और आपकी आत्मा के साथ।
ईश्वर के पुत्र ने धन्य कुंवारी मरियम से जन्म लेकर मानव जाति का उद्धार किया। वही ईश्वर आप लोगों को प्रचुर मात्रा में आशीष देता रहे। आमीन। जिन धन्य कुंवारी के द्वारा आप लोगों को जीवन के अधिपति प्राप्त हुए, उन्हीं के संरक्षण का अनुभव आप लोग सदा और सर्वत्र करते रहें। आमीन। आप लोग भक्ति भावना से भरकर आज पवित्र रोजरी विनती किए हैं, इसलिए आध्यात्मिक आनंद और स्वर्गिक पुरस्कार भी प्राप्त कीजिए। आमीन। सर्वशक्तिमान ईश्वर पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा का आशीर्वाद आप लोगों पर उतरे और सदा बना रहे। आमीन।
हे माँ मरियम सुनो मरियम, सिय्योन पुत्री हो सुंदर तुम। हे माँ मरियम सुनो मरियम, सिय्योन पुत्री हो सुंदर तुम। जो आखी और अन्ना की बेटी प्यारी, भोली भाली निर्मल दुलारी। जो आखी और अन्ना की बेटी प्यारी, भोली भाली निर्मल दुलारी। चुन के तुझको ईश्वर बोला, बनोगी तुम मेरे बेटे की माँ। हे माँ मरियम सुनो मरियम, सिय्योन पुत्री हो सुंदर तुम। हे माँ मरियम सुनो मरियम, सिय्योन पुत्री हो सुंदर तुम।